जांच होने दीजिए, स्पष्ट हो जाएगा, सब चीजें सामने आएंगी।
ओके Surendra Rajput, Surendra Rajput, इतनी जल्दी में आप क्यों हैं?
इसमें कौन सा है?
जहां भी कोई दंगा हिंसा होती है आप सीधे बिना किसी इंतजार के, बिना किसी जांच के BJP को जिम्मेदार ठहरा देते हैं। इस बार भी rahul gandhi वही कर रहे हैं।
मानक भाई, ये सिर्फ rahul gandhi कह रहे हैं या पूरा देश कह रहा है? आप इस चीज को देखिए, इस टूल किट को देखिए, इस राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय साजिश को देखिए। सत्यपाल मलिक साहब का बयान मान लीजिए, हमारा मत मानिए। सत्यपाल मलिक साहब ने क्या कहा, एक बार उसे भी चलवा दीजिए। मैं तो कहता हूं के के शर्मा जी, सत्यपाल मलिक तो आप ही के बनाए हुए राज्यपाल, आप ही के पार्टी के सदस्य, जम्मू कश्मीर के राज्यपाल, और उन्होंने क्या क्या कहा कि ये लोग अपने बड़े नेता की भी हत्या करा सकते हैं चुनाव जीतने के लिए, मंदिर में आग लगवा सकते हैं, दंगे भड़का सकते हैं, बम ब्लास्ट करा सकते हैं, क्या क्या नहीं कहा। एक बार सत्यपाल मलिक जी की बात सुन लीजिए। और मैं आपको बताऊं इसमें केरोसिन कैसे देश में डाला है, आप उस चीज को देखिए, चूंकि आज क्या नाम, ये जाने जाने की आवश्यकता है। rahul gandhi के ऊपर आरोप लगा देना बहुत आसान है। सभी लोग, तमाम ये भारतीय जनता पार्टी के लोगों को, ये जो जितने भी लोग हैं, इनके पास और कोई काम नहीं है। लेकिन rahul gandhi तो कहते हैं कि वो दिलों में आग लगाएगा, मैं दिलों की आग बुझाऊंगा, उसे अपने काम से काम है, मुझे अपने काम से काम है। मणिपुर में जाति हिंसा हो रही है, धार्मिक हिंसा हो रही है, हो रही है या नहीं बताइए मुझे। मणिपुर में तो कोई और नहीं है, नीचे भी सरकार इनकी, ऊपर भी सरकार इनकी। हरियाणा में धार्मिक हिंसा हो रही है, नीचे भी सरकार इनकी, ऊपर भी सरकार इनकी। आप तमाम तरीके की बात कह रहे हैं, ज, ज, इससे दुष्यंत चौटाला के लिए राव इंद्रजीत सिंह आज र, क्या नाम नरेंद्र मोदी जी से मिलकर के आए, उन्होंने क्या कहा उसका भी बयान एक बार देख लीजिए। आप ये भी देख लीजिए कि नूंह का एसएसपी इस यात्रा को अनुमति देकर के छुट्टी क्यों चला जाता है। आप ये भी देख लीजिए कि वहां 3000 से ज्यादा लोग आएंगे, 3000 से ज्यादा गाड़ियां आएंगी ये कहा जाता है, और उसके बाद 200 होमगार्ड के जवान लगाए जाते हैं। आप ये भी देख लीजिए कि कट्टरपंथी दोनों तरफ से असलहा आया कहां से? भाई 10 साल से सरकार आपकी ऊपर भी है नीचे भी है, अगर उसके बाद भी वहां असलहे आ रहे हैं, दोनों तरफ आ रहे हैं, दोनों तरफ असलहे हैं, खुलेआम दिखाई दे रहे हैं, तमाम मीडिया चैनल दिखाई दे रहा है। आप बताइए मुझे, आप मुझे यह भी बताइए कि कोई एंकर चोपड़ा टाइप का आदमी आ जाता है, कोई सिन्हा टाइप का आदमी आ जाता है, और कोई गोस्वामी टाइप का आदमी आ जाता है, और किस तरीके से वो आग लगाता है। फाइनल कॉल, परमानेंट इलाज।
नहीं, नाम मत लीजिए, नाम मत लीजिए, आप मुद्दे पे आइए।
नहीं, मैंने नाम किसी का नहीं लिया, मैंने किसी नहीं, ये मुद्दा है।
मानक जी, ये मुद्दा है, ये मुद्दा है और इस मुद्दे को खोलना पड़ेगा। ये सड़ांध जो है मीडिया के अंदर, उस सड़ांध को भी बिल्कुल क्लियर कट सब लोगों के सामने रखना पड़ेगा। इन जाहिल लोगों को भी सबके सामने रखना पड़ेगा, क्योंकि अभी इनके लोगों के, इनके ऊपर अभी वो नहीं हुए।
के के शर्मा का जवाब दीजिए, वो कह रहे हैं दंगे तो पहले भी बहुत होते थे, तो क्या तब congress करवाती थी?
मेरे घर के बच्चे मर रहे हैं, आपके घर के बच्चे मरेंगे।
और दूसरा आरोप वो कह रहे हैं शोभा यात्रा तो देश के हर हिस्से से निकलेगी, किसी भी हिस्से में आप उसे बैन कैसे कर सकते हैं?
बिल्कुल, मैं मैं दोनों दोनों को करता हूं, दोनों बातें बिल्कुल हुए हैं। पुराने हमारे जमाने में दंगे हुए हैं, लेकिन क्या हमारे जमाने के दंगों को शिखंडी बना करके वर्तमान सरकार उनके पीछे छुपेगी? मैं नहीं कहता कहीं कोई कमी रही होगी, बिल्कुल। क्या सरकार प्रायोजित होते थे दंगे? जिस तरीके से मैती समुदाय वहां पर कुकी समुदाय की हत्या कर रहा है और एन बीरेन सिंह चूंकि मैती समुदाय के हैं, दंगे करा रहे।
ये कट गया।
आज तक आपने कभी देखा कोई मुख्यमंत्री आज तक उसको बर्खास्तगी हुई?
वन साइडेड मत बोलिए, सिर्फ ये मत कहिए मैतेई समुदाय कुकी समुदाय को मार रहा है। Surendra Rajput आप तो मत करिए, आपसे ऐसी उम्मीद नहीं है मुझे। सिर्फ एक तरफा थोड़े हो रही है हिंसा।
सुनिए सुनिए, नहीं नहीं, मैं आपको दोनों तरफ की, नहीं नहीं, एक तरफा नहीं, मैं दोनों तरफ की बात कर रहा हूं। मैं एक तरफा बिल्कुल नहीं बात कर रहा हूं। अगर मेरी बात एक तरफा लग रही है तो उसको संशोधित कर लीजिए। लेकिन जिस तरीके से वहां बहुसंख्यक समुदाय टारगेट कर रहा है और जिस तरीके से वहां दंगे हो रहे हैं, क्या आपको लगता है कोई मुख्यमंत्री, सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी आपने देखी? आप बताइए मुझे, यशवंत सिन्हा का बेटा क्या नाम है उनका, जो कौन से सिन्हा थे वो अपना पिछली सरकार में वित्त राज्य मंत्री थे,
जयंत सिन्हा, जयंत सिन्हा।
लगातार जिस तरीके से वो हत्या के आरोपियों को माला पहना करके जेल से छुड़ाते हैं, इंस्पेक्टर सुबोध कुमार सिंह के हत्यारों को बुलंदशहर में भारतीय जनता पार्टी अपना जिलाध्यक्ष बनाती है। आप मुझे बताइए, नहीं होना चाहिए, नहीं पता चलना चाहिए क्या? इंस्पेक्टर क्या नाम ये आईपीएस प्रभाकर चौधरी को इसलिए सस्पेंड करके नाम इसलिए दूसरी जगह भेज दिया जा रहा है।
शोभा यात्रा हर साल निकलती है, के के शर्मा पूछ रहे हैं क्यों नहीं निकलेगी बताइए, और कहीं से क्यों नहीं निकलनी चाहिए?
बिल्कुल निकल, जो रूट डिसाइड है उस रूट पे निकलनी चाहिए। और ये जो विषयांतर करने की कि पूरा देश सबका है, लेकिन आप मुझे बताइए कि जब किसी अल्पसंख्यक समुदाय की या किसी अन्य समुदाय के सामने से शोभा यात्रा निकले तो वहां पर डीजे बजाना जरूरी, ये तो नहीं कभी होता था पहले, अभी क्यों हो रहा है? डीजे बजा वहां पर जो बरेली में हुआ वो यात्रा को लेकर के समस्या नहीं थी।
क्या आपका आरोप यह है कि चुनाव आ रहे हैं इसीलिए जानबूझकर किया जा रहा है?
मस्जिद के सामने डीजे तब प्रभाकर चौधरी ने रोका उनको।
Surendra Rajput,
मैं मैं फिर हाँ, यही तो बात है कि चुनाव आ रहे हैं, वीएचपी, बजरंग दल और इन सारे अनुषांगिक संगठनों को तैयार किया जा रहा है, हथियार दिए जा रहे हैं, केरोसिन छिड़का जा रहा है पूरे देश में। और यह संयोग नहीं है, यह पूरा प्रयोग है इन लोगों का।
के के शर्मा जवाब दीजिए, उसके बाद आगे जा रहा हूं। के के शर्मा बोलिए, चुनाव की तैयारी में आप देश को जला रहे हैं।
आप बताइए मुझे जी, नहीं नहीं, अभी अभी एक आखिरी बात,
के के शर्मा,
नहीं नहीं।
एक आखिरी बात, एक आखिरी बात, एक आखिरी बात,
मानक जी
Surendra Rajput जल्दी से कंप्लीट
मैं कहूं,
मानक जी देखिए अभी इन्होंने ज़िक्र
करिए, बोलिए आखिरी बात बोलिए जल्दी से।
मैं एक
किया।
आ रहा हूं के के शर्मा।
आखिरी बात कहूं मानक जी, आप मुझे पालघर का बताइए, सारा का सारा मीडिया, गोदी मीडिया और भारतीय जनता पार्टी के लोग लग गए हैं उस आरपीएफ के जवान को कहने में मानसिक रूप से रोगी है।
हाँ,
अरे दुनिया का कौन सा आतंकवादी मानसिक रूप का रोगी नहीं होता? अगर वो आतंकवादी है तो मानसिक रोगी है। पूरी दुनिया में किसी धर्म का हो, किसी मजहब का हो, किसी जाति का हो, मानसिक रोगी होता है आतंकवादी। आप उसको मानसिक रोगी कहकर के बचा रहे?
आप आरपीएफ जवान चेतन सिंह को आतंकवादी कह रहे हैं के के शर्मा?
जवाब दीजिए, चेतन सिंह आतंकवादी है कि नहीं?
नहीं नहीं नहीं, वो तो वो तो इनके प्रवृत्ति है भाई, कांग्रेसियों की तो प्रवृत्ति है।
Surendra Rajput, एक सेकंड के के शर्मा। Surendra Rajput, क्या आरपीएफ कांस्टेबल चेतन सिंह को आप आतंकवादी कह रहे हैं क्योंकि जिन चार लोगों को उसने मारा उसमें से एक हिंदू था, टीकाराम?
सेना के अध्यक्ष को जब गली नहीं
मैं चेतन सिंह, मैं चे, हाँ बिल्कुल, पूरी दुनिया में इस्लाम को मानने वाले जितने आतंकवादी थे उन्होंने निन्यानवे परसेंट इस्लाम वालों की हत्या करी। आईएसआई से ने अगर दो लाख लोग मारे हैं तो एक लाख अट्ठानवे हजार मुसलमान मारे हैं उन्होंने।
के के शर्मा बोलिए। ओके, के के शर्मा बोलिए।
क्यों नहीं कहूंगा आतंकवादी है, आतंकवादी वो।
के के शर्मा,
नहीं नहीं देखिए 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 ऐसा है कि congress पार्टी तो आरपीएफ की देश की सेना को आतंकवादी कहने से आज कोई पहली बार थोड़ी ना कह रहे हैं। ये तो देश की सेना को भी आतंकी बताते रहे हैं, सेना के जनरल को गुंडा बताते रहे हैं, ये तो इनकी सोच रही है।
गलत बात।
इसमें कौन सी बड़ी, आज सुरेंद्र सिंह राजपूत कोई बड़ी बात थोड़ी ना कर रहे हैं। ठीक है, ये घटना तो हमेशा कई बार हुई है मानक जी, यही आप सुनते हैं कई बार जो है कई कोठियों के कोई कई कोठियों के सामने जो है गार्ड रहते हैं, आपस में वो एक दूसरे को गोली मार देते हैं।
के के शर्मा माफी मांगे, हमने सेना को कभी आतंकवादी नहीं कहा। हमारी अपनी सेना को, हमारी सेना हमारे देश का गौरव है, हमने कभी उसको आतंकवादी नहीं कहा। के के शर्मा या तो प्रमाण दे, नहीं माफी मांगे।
अब उनके कारण क्या रहते हो, अब ये बीच में बीच में मैं भी मानक जी, मानक जी,
ओके, के के शर्मा Surendra Rajput कह रहे हैं हमने सेना को कभी आतंकवादी
नहीं, के के शर्मा या तो प्रमाण दे
मानक जी,
नहीं कहा।
हमने सेना को आतंकी कहा है, और या फिर माफी मांगे, नहीं इनके खिलाफ हम
ओके, के के शर्मा जवाब दे रहे हैं।
नहीं
मुकदमा करेंगे।
के के शर्मा बोलिए।
नहीं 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 सुनिए, मैं नहीं, क्या सेना अध्यक्ष को गुंडा नहीं कहा इन्होंने? गली का गुंडा नहीं बोला सेना अध्यक्ष को?
के के शर्मा, हमने सेना को आतंकवादी कब कहा?
और दूसरी बात मैं ये कहता हूं, आतंकियों आत नहीं नहीं आतंकियों को के मरने पर आपके यहां तो आंसू बहते रहे।
हमने सेना को आतंकवादी कब कहा? माफी मांगिए, माफी मांगिए,
आप, आपकी सोनिया गांधी के तो आंखों के आंसू बहे हैं आतंकियों के साथ, आतंकियों को मारने में।
मानक माफी मंगवाइए, नहीं निश्चित तौर पर यह बात जाएगी कि भारतीय जनता पार्टी congress को बदनाम करने के लिए ऐसे झूठे प्रोपेगेंडा फैलाती है।
ओके, के के शर्मा बोल रहे हैं, Surendra Rajput आपका जवाब दे रहे हैं, सुनिए, बोलिए के के शर्मा।
ठीक है, ठीक है, नहीं इसमें कहां दो मत रहा है मानक जी कि सेना के जनरल अध्यक्ष को गली का गुंडा कहा गया, एजेंट कहा गया।
स्पष्ट कहें,
कहां इसमें दो मत है कि आतंकवादियों के मरने पर इनकी सोनिया गांधी जो है अध्यक्षा आंसू बहाती रही उनके बाटला हाउस कांड में।
के के शर्मा, सेना को आतंकवादी congress ने नहीं कहा, माफी मांगिए वरना प्रमाण दीजिए।
ठीक है ना, ठीक है, आप ही नहीं, हो सकता है मेरे जबान से निकल गया होगा ये वर्ड, मैं कहना कुछ और चाह रहा था उसमें, तो मैं इसको, मुझे कहने में आपत्ति नहीं है, लेकिन लेकिन दो विषय जो मैं बोल रहा हूं, ये दो विषय क्या सत्य नहीं है?
चलिए ठीक है, ओके, आगे बढ़िए, ओके, आगे बढ़िए।
क्या उसके लिए सुरेंद्र सिंह राजपूत जो है यहां पर स्वीकार करेंगे कि हाँ सोनिया गांधी के आंसू बहे थे बाटला हाउस इनकाउंटर में आतंकियों के मरने पर, जो सलमान खुर्शीद जी का बयान है, रात भर रोती रही, इसका करेंगे?
झूठ है। सलमान खुर्शीद ने क्या नाम गलत बयानी की थी।
दूसरा, सेना के जनरल को गली का गुंडा कहा गया नहीं कहा गया?
बिल्कुल सलमान खुर्शीद ने गलत बयानी करी थी,
ये दोनों बातें हैं या नहीं? अब बात में आता हूं।
उसके लिए हम माफी मांग चुके हैं, वो गलत थी।
हाँ ठीक है, आप आप काटिए ना भैया, आप जाके सलमान खुर्शीद का कान पकड़ लीजिए, आप कान पकड़ लीजिए
मुद्दे पे आइए के के शर्मा,
मैं नहीं,
सलमान खुर्शीद का,
मुद्दे पे आइए,
संदीप दीक्षित ने भी कहा।
कहिए माफी मांगे आके बाहर।
मुद्दे पे आइए।
अब आइए आइए चलिए,
हम्म
सेना को आतंकवादी कहते हैं भाजपा के लोग।
अब सुनिए, मैं दूसरी बात कहता हूं। अभी इन्होंने मणिपुर की बात की मानक जी, मैं कहता हूं मणिपुर की घटना पर, आज मणिपुर की जो घटना जो है ये कब कब से चालू हुई है, ये किसकी विरासत की देन है हमें? ये सत्तर साल पुराने जो है विवाद आज भी चले आ रहे हैं। आज छह सालों से उसमें शांति जरूर थी, आज वहां पर वातावरण बिगड़ा है। लेकिन इस बात पर यदि congress इतना छाती पीटती है तो मैं पूछना चाहता हूं, यूपीए सरकार के दौरान नौ सौ नौ सौ इक्यानवे मौतें हुई हैं इसी मणिपुर में दस साल के अंदर अंदर। एक सौ उनतालीस उनतालीस दिनों तक मणिपुर ब्लॉकआउट में रहा, देश से कट गया, देश से छह छह महीने तक वहां गाड़ियां नहीं, पेट्रोल नहीं जाता था, अनाज नहीं जाता था। किसने नहीं देखा इस दृश्य को वहां पर?
ओके, ऑल राइट, अब रुक जाइए के के शर्मा, अब रुक जाइए, अब रुक जाइए, ओके, अब रुक जाइए,
इसके बाद वहां हमने एक शांति व्यवस्था सरकार आने के बाद रखी। छह साल बाद एक कोर्ट के आदेश के ऊपर में वहां पर जो है जो जातिगत संघर्ष बढ़ा, हमने पूरा प्रयास किया है उसको रोकने का और आज भी कर रहे हैं, लेकिन वहां पर इस तरह की घटनाएं निरंतर होती रही।
ओके, अब रुक जाइए, अब रुक जाइए। देखिए, आपसे सवाल पूछा जाए तो आप congress के सरकार के सत्तर साल का इतिहास बता देते हैं, ऐसे नहीं होता है के के शर्मा। सरकार को जिम्मेदारी लेनी चाहिए, सत्तारूढ़ पार्टी का कम से कम इतना तो दायित्व है, इतना कर्तव्य है।
इसलिए बताना पड़ता है मानक जी, इतिहास इसलिए समझाना पड़ता है जब congress उसको जो है राजनीतिकरण करती है।